नमस्कार, Sanskriti PCS के इस यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है प्राची मिश्रा। जैसे कि डेली हम कुछ महत्वपूर्ण मुद्दों पर चर्चा करते हैं, तो देखते हैं आज कौन-कौन से बिंदु हैं। आज सबसे पहले हम बात करेंगे जो आपराधिक कानूनों में बदलाव हुए हैं, क्या बदलाव हुए हैं, इनको हम समझने का प्रयास करेंगे। दूसरा हम बात करेंगे उत्तर प्रदेश में तो 57 जो जनपद हैं यहाँ पर Cyber crime थाने स्थापित किए जा रहे हैं, तो इनके बारे में चर्चा होगी। और अंत में है भारत में बाल विवाह को लेकर के एक रिपोर्ट पेश करी गई है, तो इसके बारे में हम थोड़ी सी बातें करेंगे। सबसे पहले हम शुरुआत करेंगे आपराधिक कानूनों में जो बदलाव हुआ है उनसे। आप सभी को पता है कि लोकसभा में कल अमित शाह द्वारा ये तीनों जो बिल थे उनको पास कर दिया गया है। बिल कौन-कौन से थे? तो भारतीय दंड संहिता आईपीसी, दूसरा बिल था दंड प्रक्रिया संहिता सीआरपीसी और भारतीय साक्ष्य अधिनियम यानी कि एविडेंस एक्ट। इनमें संशोधन के लिए लोकसभा से तीन विधेयकों को पास कर दिया गया। अब क्या क्या थे? सबसे पहला था आपका जो पास किया गया भारतीय न्याय संहिता 2023, दूसरा है भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता 2023 और अंत में है भारतीय साक्ष्य अधिनियम। तो ये रिप्लेस करने वाले हैं ऊपर के तीन जो मैंने अभी आपके कानून बताए। ठीक है, भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता में क्या हुआ है? तो यह सीआरपीसी को रिप्लेस करेगा और इसमें 531 धाराएं अब होंगी। ठीक है, भारतीय न्याय संहिता में क्या है? तो यह आईपीसी को रिप्लेस करेगा और इसमें 358 धाराएं अब शामिल होगी। और अंत में है आपका भारतीय साक्ष्य विधेयक जो कि है एविडेंस एक्ट, इसको यह रिप्लेस करेगा और इसमें 170 आपकी धाराएं होने वाली है। तो ये तो था किसको रिप्लेस करेगा और कितनी धाराएं इसमें होने वाली हैं। दो इसमें बहुत ही महत्वपूर्ण परिवर्तन किए गए हैं, इनके बारे में हम चर्चा अवश्य करेंगे। सबसे पहले क्या है कि राजद्रोह की परिभाषा को बदल दिया गया है। राजद्रोह को अब यहाँ पे दोबारा से डिफाइन किया गया है। पहले क्या था कि राजद्रोह का अर्थ था कि सरकार के खिलाफ यदि आप अपराध कर रहे हैं तो उसे राजद्रोह माना जाएगा, और इसी को चेंज करके कर, क्या कर दिया गया कि यदि आप देश के खिलाफ क्या कर रहे हो, अपराध कर रहे हो, राष्ट्र के खिलाफ अपराध कर रहे हो, तो अब वह राजद्रोह है। ठीक है, पहले यदि आप सरकार के खिलाफ कर रहे थे तो वह राजद्रोह मान लिया जा रहा था। और यहीं पर भारतीय दंड संहिता की धारा 124 या राजद्रोह कानून को निरस्त कर दिया गया है। ठीक है, तो ये चेंजमेंट हो गया है भाई। अब बदल करके क्या होगा आपका देशद्रोह कर दिया गया है राजद्रोह को, जैसे कि मैंने अभी आपको बताया। ठीक है कि सरकार के खिलाफ था पहले तो उसको हम राजद्रोह कहते थे और वही चेंज होकर के अब क्या है, अब देशद्रोह है। चलिए आगे आ जाते हैं हम। महिलाओं और बच्चों की सुरक्षा के लिए क्या किया गया है, तो यहाँ पर ये बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है। भारतीय न्याय संहिता में इसके बारे में एक नया चैप्टर जोड़ दिया गया है और 18 वर्ष से कम उम्र की महिला के साथ यदि कोई बलात्कार करता है तो उसको आजीवन कारावास और मृत्युदंड का प्रावधान किया गया है। और एक ये बहुत बड़ा कदम है जो सरकार के द्वारा इसमें उठाया गया है। ठीक है, दूसरा क्या है कि उन्होंने गैंग रेप के मामले में 20 साल या जिंदा, जब तक वह अपराधी जिंदा है तब तक वह कारावास में रहेगा, इसकी सजा का प्रावधान कर दिया है। आगे आते हैं। अभी तक आपने देखा होगा कि भारत में मॉब लिंचिंग से लेकर के कोई भी कानून नहीं था। मॉब लिंचिंग की घटनाएं बहुत ही ज्यादा आती थी, चाहे वो मणिपुर का दंगा हो जाए, वहां पे आपने देखा कितना ज्यादा मॉब लिंचिंग के अपराध हुए, चाहे वो किसी और राज्य में आप देखोगे तो आपको हर जगह मॉब लिंचिंग से संबंधित जो घटनाएं हैं वो देखने को मिलती ही मिलती हैं। मॉब लिंचिंग का अर्थ क्या होता है? तो भाई किसी एक समूह या गुट के द्वारा ये जो आम जनता होती है किसी एक बच्चे को या अपराधी को पीट पीट करके मार देती है, या फिर कोई एक व्यक्ति पर ऐसा सिर्फ कह दिया जाता है जबरन किसने चोरी करी है या फिर इसने अपराध किया है, तो उसको एक समूह मिलकर के पीटने लगता है, उसको हम मॉब लिंचिंग कहते हैं। तो इसके लिए अब प्रावधान बना दिया गया है कि मूल विधेयक में पहली बार मॉब लिंचिंग और घृणा अपराध को हत्या की एक अलग श्रेणी बनाया गया है कि ये है तो हत्या ही, आपने किसी की मृत्यु करी है, ठीक है। इसमें सात साल की न्यूनतम सजा को हटा दिया गया है और अब मॉब लिंचिंग को हत्या के बराबर दंडित किया जाएगा, यानी कि जो व्यक्ति हत्या करता है उसके तहत जो उसको सजा मिलेगी अब यही मॉब लिंचिंग में दी जाएगी, ठीक है। ईएफआईआर पर दो दिन में देना होगा जवाब। तो ईएफआईआर, अब यदि कोई भी महिला थाने में ईएफआईआर यदि दर्ज करती है तो अब यहाँ पर कह दिया गया है स्पष्ट रूप से कि आप दो दिन के अंदर घर आकर के इसका जवाब लेने की व्यवस्था की गई है, भाई आपको देना पड़ेगा जवाब। कानून और नियम अब सख्त हो चुके हैं। चलिए आगे आ जाते हैं। आगे क्या है इसमें, तो क्यों किया जा रहा है बदलाव, इसके बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। एक तो वर्तमान का परिप्रेक्ष्य जो है यदि हम उसमें समझें तो इसकी आवश्यकता बहुत ही ज्यादा है। पहले जितने भी आपके आईपीसी हैं, सीआरपीसी हैं, ये सारे थे ब्रिटिश शासन के समय, ब्रिटिश काल के थे और ये सरकार को सपोर्ट करते थे। सरकार के खिलाफ यदि कोई जाएगा तो उसको अपराध दिया जाएगा, उसको दंड दिया जाएगा। तो ये सारे जो कानून थे ये ब्रिटिशर्स की जो सरकार है उसका संरक्षण कर रहे थे। तो इसी को देखते हुए, और क्योंकि अब भारत आजाद हो चुका है, ठीक है, हमारे अपने कायदे नियम कानून हमारा संविधान है, तो उसके अकॉर्डिंग चीजें होनी चाहिए। तो इसीलिए यहाँ पे क्या है कि भारत में अपराधों के अभियोजन प्रक्रिया की नींव है, उपनिवेशवाद की विरासत है। आज के हालात के अनुकूल इसको बनाया जाएगा और सरकार का लक्ष्य न्याय सुनिश्चित करना है, ना कि दंड देना है। जितने भी पहले प्रावधान थे इसमें यह नहीं था कि इनको न्याय प्रदान करना है लोगों को, यहाँ पे था कि हाँ सीधे दंड देना है हमें। लेकिन यहाँ पर जितने भी आप अभी देखोगे चेंजमेंट किए गए हैं, यहाँ पर उस अपराधी को दंड देना शामिल तो है ही, साथ ही साथ जिसके साथ अपराध हुआ है उसके साथ न्याय होना चाहिए और समान न्याय होना चाहिए, इस पर बल दिया जा रहा है, ठीक है। कानून में दंड देने का विचार था, न्याय देने का नहीं था। जितने भी पहले कानून थे, नए भारतीय नागरिकों के अधिकारों की रक्षा भी करेगा जो आपका ये जो नया कानून आया है, और साथ ही साथ कानून व्यवस्था को मजबूत करना और कानूनी प्रक्रिया का सरलीकरण करना, यह इसका मेन उद्देश्य है, ठीक है। और न्याय प्रक्रिया में जो देरी हो रही थी इसको भी रोकना है। जैसे आपने ईएफआईआर में देखा कि दो दिन के अंदर अब आपको उसके लिए जवाब देना ही देना है। यदि आप ऐसा नहीं करोगे तो उससे संबंधित जो भी प्रावधान होंगे, जो नियम कायदे कानून होंगे, वो आप पर लागू होंगे। तो ये चेंजमेंट थे, ये बदलाव थे जो किए गए हैं। चलिए आ जाते हैं दूसरी न्यूज कि उत्तर प्रदेश में 57 जनपदों में Cyber crime थाने स्थापित किए जा रहे हैं। रीजन क्या है कि आप देखोगे सबसे ज्यादा जो अभी साइबर से संबंधित केस देखने को मिल रहे हैं वो उत्तर प्रदेश में ही देखने को मिल रहे हैं। ठीक है, मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की अध्यक्षता वाली कैबिनेट बैठक में प्रदेश के सत्तावन जनपदों में इसकी स्थापना की जा रही है। मैंने पूरे सत्तावन जनपद यहाँ पर लिख रखे हैं, स्क्रीनशॉट ले लेना, नहीं तो जिसको pdf चाहिए टेलीग्राम चैनल पर चले जाना और वहां से pdf डाउनलोड कर लेना। चलिए आगे देखते हैं। वर्तमान में प्रदेश के सभी 18 मंडल मुख्यालयों में Cyber crime थाने मौजूद हैं। ठीक है, सभी जनपदों में Cyber crime थाने स्थापित होने के बाद भी पुलिस अधीक्षक इसकी जिम्मेदारी क्या करेगा, अब निभाएगा, वरना पहले जो वहां के जो थानेदार थे बस वही नॉर्मल रिपोर्ट्स वगैरह देखते थे, लेकिन अब पूरी जिम्मेदारी किसकी है, पुलिस अधीक्षक की है। ठीक है, Cyber crime में कन्विक्शन के मामले में उत्तर प्रदेश पहले स्थान पर है और प्रदेश का जो कन्विक्शन रेट है वो है 87.8%, जो नेशनल Cyber crime के कन्विक्शन का कितना है, 46.5% है। चलिए आगे आ जाते हैं। आगे क्या महत्वपूर्ण बिंदु है, अब तक उत्तर प्रदेश में 838 कन्वेंशन हुए हैं, जबकि दूसरे नंबर पर मौजूद मध्य प्रदेश में 59 कन्वेंशन हुए हैं। यदि देखा जाए कि इसके तहत कितने क्रिमिनल्स अभी तक अरेस्ट हुए हैं तो 7122 क्रिमिनल्स को अरेस्ट कर लिया गया है, जबकि महाराष्ट्र में 2582 क्रिमिनल अरेस्ट किए गए हैं। उत्तर प्रदेश में 2022 में 10,117 केस इससे संबंधित रजिस्टर हुए थे, जो कि बहुत ही ज्यादा है। जैसे मैंने बताया कि ये पहले स्थान पर है। लाभ क्या होगा कि इससे Cyber crime पर नजर रखी जा सकती है, साइबर अपराध जो है इस पर प्रभावी कार्यवाही संभव हो पाएगी, साइबर अपराध में कमी भी आएगी और साथ ही साथ कानून व्यवस्था मजबूत होगी, निवेश को बढ़ावा मिलेगा और प्रदेश का क्या होगा, इससे समग्र विकास होगा। चलिए आगे आ जाते हैं। ये है 57 आपके जनपद जहां पर इसको स्टैब्लिश किया जा रहा है, जिसको देखना है देख सकता है, स्क्रीनशॉट लेने हैं आराम से ले लो। आगे आ जाते हैं। भारत में बाल विवाह से संबंधित एक रिपोर्ट पेश की गई। रिपोर्ट में क्या था कि 2016 तक आप देखोगे कि जो भी बाल विवाह थे उनमें कमी आई और बहुत तेजी से कमी आई, लेकिन 2016 से 2021 के बाद रिपोर्ट में यह बताया गया है कि बाल विवाह में लगातार क्या हो रही है, बढ़ोतरी हो रही है। तो चलिए इसी को समझने का थोड़ा सा प्रयास करेंगे और देखेंगे क्या-क्या इसमें चीजें हैं।
भारत में प्रत्येक पांच में से एक लड़की का बाल विवाह हो रहा है और यदि लड़के की बात करी जाए तो प्रत्येक छह लड़कों में से एक लड़का ऐसा है जिसका बाल विवाह हो रहा है या फिर हुआ था। ठीक है, विवाह के लिए निर्धारित कानूनी आयु से पहले हुआ है। वर्ष 2006 से 2016 के बीच इसमें सबसे ज्यादा गिरावट आई थी बाल विवाह के रोक में, लेकिन 2016 के बाद 2021 के बीच बाल विवाहों के रोकने के प्रयासों में कमी देखी गई है। 2016 से 2021 के बीच कुछ राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में बाल विवाह की प्रथा का प्रचलन ज्यादा हो गया है। चलिए राज्य भी देख लेते हैं हम। लड़कियों के बाल विवाह में यदि बात करी जाए तो सबसे ज्यादा जहां पर बाल विवाह हो रहे हैं वो है मणिपुर, पंजाब, त्रिपुरा, पश्चिम बंगाल। और वहीं यदि लड़कों की बात करूं मैं तो छत्तीसगढ़, गोवा, मणिपुर एंड पंजाब। आगे आ जाते हैं। बाल विवाह में ऑल ओवर राष्ट्रीय स्तर पर यह देखा जाए तो थोड़ी कमी आई है। लड़कियों का बाल विवाह वर्ष 1993 में 49% से घट करके 2021 में कितना हो गया है, 22% हो गए है। वहीं लड़कों की यदि मैं बात करूं तो 7% था और 7 से घट करके कितना हो गया है, 2% हो गया है। ठीक है, चलिए आगे आ जाते हैं। बाल विवाह से संबंधित क्या कायदे के नियम कानून है उनको थोड़ा सा देख लेते हैं। संयुक्त राष्ट्र बाल कोष यानी कि यूनिसेफ किसी लड़की या लड़के की शादी जो यूनिसेफ ने निर्धारित करी है वो है 18 साल। ठीक है, इससे पहले नहीं होना चाहिए, यदि हुई तो उसको हम बाल विवाह मानेंगे। वहीं भारत में यदि बात करें कि क्या इससे संबंधित कानून है तो भारत बाल विवाह निषेध अधिनियम 2006 के अनुसार विवाह के समय लड़की की आयु होनी चाहिए अपनी कितनी, 18 वर्ष, और लड़की की आयु कितनी होनी चाहिए, 21 वर्ष। लेकिन इसमें भी चेंज हो गया है कि अब लड़की की आयु कितनी होनी चाहिए, 21 वर्ष, और लड़के की आयु होनी चाहिए 23 वर्ष। ठीक है, तब अब विवाह संभव है। तो इससे संबंधित आपके महत्वपूर्ण तथ्य थे जो मैंने यहाँ पर बताया, डिस्कस किए। आपके जो सुझाव हैं कमेंट बॉक्स में दे सकते हो। अंत में आपके लिए प्रश्न है, प्रश्न क्या है कि उत्तर प्रदेश के कितने जिलों में Cyber crime थाने स्थापित किए जा रहे हैं? 55, 57, 58 और 59। तो ये थी आज की प्रमुख न्यूज़। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद। लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।